हेलो दोस्तों, मैं विक्रम आलड़िया स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel today education में। आज के इस वीडियो में हम general science and general knowledge के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानेंगे जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होंगे। अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आप आगे आने वाली सभी वीडियो देख सकें। और दोस्तों, इस वीडियो के पीडीएफ फाइल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, जुकाम का कारण क्या है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन सी, विषाणु। विषाणु के कारण जुकाम होता है। मेनिंजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है? मेनिंजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन डी, मस्तिष्क। मेनिंजाइटिस रोग मस्तिष्क को प्रभावित करता है। यह निसेरिया मेनिंजाइटिस द्वारा होता है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन डी, ऑस्ट्रेलिया। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। सरकारी संपत्ति को नष्ट न करना क्या है? सरकारी संपत्ति को नष्ट न करना क्या है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है अपना ऑप्शन सी, नागरिक कर्तव्य। सरकारी संपत्ति को नष्ट न करना न करना नागरिक कर्तव्य है। सरदार स्वर्ण सिंह की समिति की अनुशंसा पर भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया। मौलिक कर्तव्य को रूस के संविधान से लिया गया है। इसे भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत रखा गया है। मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना किसके द्वारा प्रस्तुत प्रस्तुत की गई थी? संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, जवाहरलाल नेहरू। संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है।
निम्नलिखित में से जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है? निम्नलिखित में से जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन सी, सही दृष्टि। जैन धर्म के त्रिरत्न है सम्यक श्रद्धा यानी कि सही विश्वास, सम्यक ज्ञान सही ज्ञान, सम्यक आचरण यानी कि सद आचरण। बुद्ध धर्म के त्रिरत्न है बुद्ध, संघ और धम्म। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर विद्यमान था? क्वेश्चन क्या है? हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर विद्यमान था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन राइट आंसर इसका ऑप्शन सी, टेथिज सागर। मध्यजीवी पुराकल्प के अंत में कुछ भूगर्भीय हलचलों के कारण गोंडवाना लैंड तथा अंगारा लैंड एक दूसरे के निकट आई और टेथिज टेथिज सागर में निक्षेपित तलछट पर संपीड़ित होने लगे। इस संपीड़न के कारण यह तलछट वलित होकर ऊपर को उठने लगा और वर्तमान हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में किस चीज़ की आपूर्ति में भारत का एकाधिकार है? अंतर्राष्ट्रीय बाजार में किस चीज़ की आपूर्ति में भारत का एकाधिकार है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, अभ्रक। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अभ्रक की आपूर्ति में भारत का एकाधिकार है। भारत विश्व का लगभग 60 परसेंट अभ्रक का उत्पादन करता है। अभ्रक मुख्यतः यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और यूरोपीय देशों को निर्यात किया जाता है। लगान फ़िल्म के निर्देशक निम्नलिखित में से कौन है? क्वेश्चन क्या है? लगान फ़िल्म का निर्देशक निम्नलिखित में से कौन है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अपना राइट आंसर हो जाएगा option C, Ashutosh Gowariker. Lagaan film के निर्देशक आशुतोष गोवारिकर हैं। इस फ़िल्म के अभिनेता आमिर खान हैं। मनुष्य में पुनः स्थापित होने वाले दांतों की संख्या कितनी है? मनुष्य में पुनः स्थापित होने वाले दांतों की संख्या कितनी होती है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यानी कि ट्वेंटी। मनुष्य में पुनः स्थापित होने वाले दांतों की संख्या बीस है। वयस्क मानव के मुँह में बत्तीस दांत होते हैं, सोलह ऊपर के जबड़े में तथा सोलह नीचे के जबड़े में। मनुष्य में पुनः स्थापित होने वाले दांतों की संख्या बीस होती है।
निम्नलिखित में से योग के पथ दर्शक पथ प्रदर्शक कौन थे? क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से योग के पथ प्रदर्शक कौन थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, पतंजलि। पतंजलि योग के पथ प्रदर्शक थे। लोकसभा के लिए सबसे पहले आम चुनाव कब आयोजित हुए थे? लोकसभा के लिए सबसे पहले आम चुनाव कब आयोजित हुए थे? राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर अपना ऑप्शन सी, उन्नीस सौ बावन तिरपन। लोकसभा के लिए सबसे पहले आम चुनाव उन्नीस सौ बावन तिरपन में आयोजित हुए थे। प्रथम लोकसभा का गठन 6 मई उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन को हुआ था। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष श्री जी वी मावलंकर एवं उपाध्यक्ष श्री अनंत शयनम थे। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष अध्यक्ष श्री जी वी मावलंकर एवं प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? अनंत शयनम थे। टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, plaster of Paris. टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से जल जनित रोग कौन सा है? क्या है? निम्नलिखित में से जल जनित रोग कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन बी, हैजा। हैजा जल जनित रोग है, यह पाचन तंत्र को प्रभावित करता है। निम्नलिखित में से किस ग्रह की कक्षा सूर्य के सबसे निकट है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, मंगल। निम्नलिखित में से किस ग्रह की कक्षा सूर्य के सबसे निकट है? तो सूर्य के सबसे निकट कौन है? मंगल। बृहस्पति का द्रव्यमान है लगभग, तो क्या है बृहस्पति का द्रव्यमान? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना? ऑप्शन बी, सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग। बृहस्पति का द्रव्यमान क्या हो जाएगा? सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग।
निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कौन सी है? क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कौन सी है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना? ऑप्शन ऑप्शन डी 180 डिग्री देशांतर। एक खगोलीय मात्रक निम्न में से किसके बीच की औसत दूरी है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। एक खगोलीय मात्रक निम्न में से किसके बीच की औसत दूरी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना? ऑप्शन ए, पृथ्वी और सूर्य। एक ही तापमान वाले स्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएँ क्या कहलाती हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक ही तापमान वाले स्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएँ क्या कहलाती हैं? राइट आंसर ऑप्शन डी, समताप रेखाएँ। बराबर अंतरालों पर उसी ऊंचाई के स्थान को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएँ होती हैं। क्वेश्चन, बराबर अंतरालों पर उसी ऊंचाई के स्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएँ होती हैं, ये क्या होती हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी कटूर। राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन बी कटूर। संयुक्त राष्ट्र का सबसे छोटा क्षेत्रफल की दृष्टि से सदस्य कौन सा है? क्वेश्चन क्या है? संयुक्त राष्ट्र का सबसे छोटा क्षेत्रफल की दृष्टि से सदस्य कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना? Option D Seychelles. Archipelago का अभिप्राय निम्नलिखित में से किसकी कड़ी से है? सॉरी दोस्तों, ये थोड़ी क्वेश्चन में मिस्टेक है। आर्कीपेलेगो का अभिप्राय निम्नलिखित में से किसकी कड़ी से है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी द्वीप। लोहे का प्रथम पुल निम्न में से किस देश में बनाया गया था? लोहे का प्रथम पुल निम्न में से किस देश में बनाया गया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा?
ऑप्शन ए, इंग्लैंड। संसार का सबसे अधिक आर्द्र महाद्वीप है। संसार का सबसे अधिक आर्द्र महाद्वीप है। राइट आंसर ऑप्शन डी, दक्षिण अमेरिका। एशिया और यूरोप को पृथक करने वाले पर्वत हैं। एशिया और यूरोप को पृथक करने वाले पर्वत हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यूराल पर्वत। ज्वालामुखी की सक्रियता अधिक पाई जाती है। क्वेश्चन क्या है? ज्वालामुखी की सक्रियता अधिक पाई जाती है। राइट आंसर ऑप्शन ए, हवाई में। निम्न में से कौन सा एक भूमिगत जल क्रिया का परिणाम नहीं है? क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन सा एक भूमिगत जल क्रिया का परिणाम नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है अपना ऑप्शन डी, दंतुर तट। मृदा और शैलखंडों के नीचे खिसकने की घटना को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन, मृदा और शैलखंडों के नीचे खिसकने की घटना को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, भूस्खलन। राइट आंसर भूस्खलन। संसार में रेलों के सबसे बड़े जाल वाला देश है। संसार में रेलों के सबसे बड़े जाल वाला देश है, ये कौन सा देश है? ऑप्शन बी, यूएसए। चारागाह को पंपास कहा जाता है। कहाँ कहा जाता है? ऑप्शन ना, सॉरी दोस्तों, क्वेश्चन, चारागाह को पंपास कहा जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, दक्षिण अमेरिका में। किसी क्षेत्र में जनसंख्या का घनत्व किसकी संख्या से मापा मापा जाता है? किसी क्षेत्र में जनसंख्या का घनत्व किसकी संख्या से मापा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, लोगों की। लोगों की संख्या से जो है जनसंख्या का घनत्व मापा जाता है।
ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन सी, वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का विपाशन। वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का विपाशन। वन आच्छादन के कम होने का कारण है। क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिए। वन आच्छादन के कम होने का कारण है, तो क्या कारण है? ऑप्शन सी, बढ़ती हुई आबादी। अपने प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीवन के लिए कानूनी तौर पर आरक्षित क्षेत्र है। अपने प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीवन के लिए कानूनी तौर पर आरक्षित क्षेत्र है, क्या है ये? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, नेशनल पार्क, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान। किसी प्राकृतिक प्रदेश में समरूपता होती है। क्वेश्चन क्या है? किसी प्राकृतिक प्रदेश में समरूपता होती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की। जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की क्या होती है? समरूपता। निम्नलिखित में से किस कारण से वनों के लिए विशाल क्षेत्र रखने की आवश्यकता है? निम्नलिखित में से किस कारण के किस कारण से वनों के लिए विशाल क्षेत्र रखने की आवश्यकता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना? ऑप्शन डी, पारिस्थितिक संतुलन के लिए। कौन सा देश सबसे अधिक टिम्बर पैदा करता है? कौन सा देश सबसे अधिक टिम्बर पैदा करता है? सही उत्तर क्या है इसका? ऑप्शन ए, संयुक्त राज्य अमेरिका सबसे अधिक टिम्बर पैदा करता है। निम्न में से उस कृषि को क्या कहा जाता है जिसमें कृषि और पशुपालन दोनों ही साथ साथ किए जाते हैं? निम्न में से उस कृषि को क्या कहा जाता है जिसमें कृषि और पशुपालन दोनों ही साथ साथ किए जाते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, मिश्रित कृषि कहा जाता है। जिस कृषि में पशुपालन और कृषि दोनों साथ साथ किए जाते हैं उसे मिश्रित मिश्रित कृषि कहते हैं।
कौन सा खनिज एल्यूमिनियम का अयस्क है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B, bauxite. जिन संसाधनों का प्रयोग बार बार निरंतर किया जा सकता है उन्हें कहा जाता है। जिन संसाधनों का प्रयोग बार बार निरंतर किया जा सकता है उन्हें कहा जाता है, क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, नवीकरणीय। निर्माण कार्य में बहुधा प्रयोग किए जाने वाला पत्थर होता है। निर्माण कार्य में बहुधा प्रयोग किए जाने वाल, वाला पत्थर होता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, आग्नेय शैल। राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन सी, आग्नेय शैल। विली विली का अभिप्राय क्या है? विली विली का अभिप्राय क्या है? राइट आंसर अपना ऑप्शन ए, ऑस्ट्रेलिया के निकट उष्णकटिबंधीय चक्रवात। किस प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है? तो राइट आंसर क्या अपना? किस प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है? राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन बी, विषुवतीय। भारत के स्थलाकृतिक मानचित्र में मानचित्र निम्न में से कौन सा संगठन बनाता है? भारत के स्थलाकृतिक मानचित्र निम्न में से कौन सा संगठन बनाता है? राइट आंसर ऑप्शन बी, भारतीय सर्वेक्षण। पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम है। पूर्वी तटीय मैदान का अन्य नाम क्या है? Option right answer option C, Coromandel तटीय मैदान। केरल के तट को कहते हैं। केरल के तट को क्या कहते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, मालाबार तट। केरल के तट को मालाबार तट कहते हैं।
निम्न भारतीय राज्यों में किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? निम्न भारतीय राज्यों में किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? Right answer option C Rajasthan. Rajasthan की कोई भी समुद्री सीमा नहीं है। जोजिला दर्रा जोड़ता है। जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? Right answer option A Srinagar और लेह को। शिवा समुद्रम किस नदी द्वारा बनाया गया जलप्रपात है? शिवा समुद्रम किस नदी द्वारा बनाया गया जलप्रपात है? Right answer option D Kaveri. Kaveri. उत्तर पूर्वी भारत में बहने वाली राष्ट्रपार्य नदी है। कौन सी नदी है? उत्तर पूर्वी भारत में बहने वाली राष्ट्रपार्य नदी ये कौन सी नदी है? इसका right answer option A Brahmaputra. अगर दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो तब तक स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।